हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मोनिका, mera Bengali kitchen में आप सभी को स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ मूसुर डाल lauki aloo ki sabji. ये काफ़ी अच्छा लगता है गरम चावल के साथ, तो बहुत ही अच्छा लगता है। आप अगर मेरे चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे के हर एक वीडियोस मिलता रहे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक आलू और lauki को काट लिया है ताकि वीडियो थोड़ा सा शॉर्ट हो, और एक प्याज एक टमाटर को मैं अच्छे से काट लिया है। ये सब्जी के साथ मैं भोपला भी फ्राई करने वाली हूँ, इसलिए भोपला को भी काट के रख दिया है। नमक हल्दी मिला के फ्राई कर लेंगे। एक कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल और आधा चम्मच करीब जीरा डाला है, दो तेज़पत्ता ऐड किया है। आप चाहो तो थोड़ा सा हींग ऐड कर सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छा फ्लेवर देता है। जैसे ये जीरा अच्छे से भून जाए तब इसमें कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। प्याज को मैंने छोटे-छोटे हिस्से में काट लिया था ताकि जल्दी फ्राई हो जाए। आधा सॉफ्ट होने तक हमें भूनना है। मुझे lauki की sabji में थोड़ा सा झींगा, जिसको चिंगड़ी बोलते हैं, वो डाल के बहुत ही अच्छा लगता है। लेकिन हर दिन झींगा या चिंगड़ी यूज़ नहीं कर सकते, तो इसलिए मूसुर दाल डाल के बना सकते हो। भेज है, काफ़ी अच्छा लगता है, अच्छा फ्लेवर देता है। मूसुर दाल की जगह पे आप मूंग दाल भी बना सकते हो, जिस दिन मूसुर दाल नहीं खा सकते, ये तो नहीं है, कोई भी रीज़न हो सकता है। तो देखा प्याज टमाटर को अच्छे से भून लिया है। अब इसमें थोड़ा सा नमक और शक्कर मिला के और चार पाँच मिनट के करीब अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें एक एक करके मसाले ऐड करते हैं। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच जीरा धनिया का पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच यहाँ पे गरम मसाला ऐड करेंगे। इसमें मिर्ची पाउडर एडेड है, इसीलिए अलग से मिर्ची पाउडर ऐड नहीं कर रही हूँ। और एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। अब ये सब मसाले को अच्छे से भून लेंगे। नीचे से चिपक रहा था इसलिए थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से भून लेंगे मसाले को, जब तक ना चारों तरफ से थोड़ा सा ऑयल रिलीज़ करता है। अब इसमें आधा कप के करीब यहाँ पे मूसुर दाल मैंने पहले से भिगा के रखा था, उसको ऐड करेंगे। आधा घंटा पहले मैंने मूसुर दाल को भिगा के रखा था। मूंग दाल भीगने थोड़ा सा टाइम लगता है, इसीलिए लगभग पंद्रह बीस मिनट पहले आपको भिगा के रखना है। तो मैंने जब ये सब्जी वब्जी काट रही थी तभी मैं मूसुर दाल को भिगा के रख दी थी, तो इसीलिए अब तक थोड़ा सा भीग गया है और सब्जी बनते बनते पूरा पक भी जाएगा। तो मूसुर दाल डाल के ये मसाले को अच्छे से भून लिया है। अब इसमें lauki ऐड करेंगे। lauki और आलू धो के रखा था, उसको ऐड कर देंगे। अच्छे से इसको साथ में चलाते हुए मिक्स करना है। ये थोड़ा सा पानी रिलीज़ करेगा, तो इसीलिए ढक ढक के हमें इसको सॉफ्ट होने तक थोड़ा सा पका लेना है। दो बार इसको ढक ढक के सॉफ्ट होने तक पका लेंगे।
तो देखो यहाँ पे वॉल्यूम थोड़ा सा कम हो गया है, जैसे कि पानी छोड़ता है लौकी। अब इसमें पानी ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे एक गिलास से थोड़ा सा कम पानी ऐड कर रही हूँ और फ्लेम को हमें लो टू मीडियम पे रखना है, क्योंकि जैसे ये दाल पकेगा तो नीचे से ज़्यादा चिपक जाता है, इसीलिए लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको पकाना है। बार बार चलाते रहना है ताकि नीचे से ना चिपके। चिप चिपक जाएगा तो थोड़ा सा जला जला फ्लेवर आएगा, इसीलिए बार बार इसको चलाते रहना है और फ्लेम को लो ही रखना है। अच्छे से उबाल आ गया है, इसको ढक देंगे। लगभग पंद्रह बीस मिनट लग सकता है। तो ये देखो, ये हमारा सब्ज़ी बन गया है। बीच में मैंने बहुत बार चला दिया क्योंकि एक दो बार चिपक गया था, इसीलिए। तो ये हमारा सब्ज़ी बन के रेडी है। अब इसको गरम गरम चावल के साथ सर्व करेंगे। दाल भी देखो पूरा गल गया है, लौकी भी गल गया है। उतारने के लिए पहले एक बार चेक कर लेंगे सब गल गया कि नहीं अच्छे से, नमक भी ठीक ठाक है कि नहीं, सब चेक कर लिया है, पूरा ओके है। अब इसको उतार लेंगे। उम्मीद करती हूँ आज के वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहना। Thanks for watching.